फोर जी SCHOOL के ऑनलाइन तर्ज तालीम में आप तमाम का इस्तकबाल है। मैं हूँ मौलमा गुलनार सरफराज ख़ान। जमात छठी जनरल sceince सबक नंबर तीन Jandaro ki dunya। इसका पहला पार्ट हमने देख हमने पढ़ लिया है। उसे देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज हम इसके दूसरे पार्ट का मुताला करेंगे। हमने देखा है पिछले पार्ट में कि जा, Jandaro की खुसूसियत क्या-क्या होती हैं, जैसे कि जानदार Jandaro को ग़िज़ा की ज़रूरत होती है, जानदार तनफ़्फ़ुस लेते हैं यानी सांस लेते हैं, और Jandaro में अखराज की खुसूसियत होती है, साथ ही साथ Jandaro में रद्द अमल की भी सलाहियत होती है। अब हम आगे देखेंगे कि Jandaro में अफ़ज़ाइश नस्ल, ये भी Jandaro की एक अहम खुसूसियत है। तस्वीर में देखिए कुछ परिंदे, परिंदा है, उसके अंडे हैं, एक पान पट्टी का पौधा है, गुलाब की कुछ खलमें हैं और घोड़ा और उसका बच्चा है। जानदार अपने जैसे Jandaro को जन्म देते हैं। कुछ जानदार बच्चे देते हैं तो कुछ अंडे देते हैं। इन अंडों में से बच्चे निकलते हैं। नबातात में बीजों, तनों और पत्तों के ज़रिए नए पौधे तैयार होते हैं। Jandaro के अपने जैसे दूसरे Jandaro को जन्म देने का अमल तौलीद या अफ़ज़ाइश नस्ल कहलाता है। अफ़ज़ाइश नस्ल Jandaro की अहम खुसूसियत है। मुक़र्ररा अरसे हयात, ज़िंदगी के दौरान एक ख़ास मरहले पर जानदार अफ़ज़ाइश नस्ल का फ़ेल अंजाम देने के लिए काबिल होते हैं। वक्त के साथ साथ इनके तमाम आज़ा कमज़ोर हो जाते हैं और एक ख़ास अरसे के बाद इनका अरसा हयात ख़त्म हो जाता है, यानी उन्हें मौत आ जाती है। मुख्तलिफ़ नबातात और हैवानात के अरसे हयात मुख्तलिफ़ होते हैं। मसलन कुत्ते का अरसे हयात आमतौर पर बारह ता अठारह बरस होता है, जबकि शुतुरमुर्ग तकरीबन पचास बरस ज़िंदा रहता है। जनूबी अमरीका के करीब गिलापागोस जजीरे पर पाए जाने वाले कछुए का अरसा हयात तकरीबन एक सौ सत्तर बरस होता है। मेफ्लाई का अरसा हयात एक घंटे से चौबीस घंटे तक होता है। आपने शहद के छते हुए छोटे छोटे हिस्से यानी खाने देखे होंगे। इन खानों के एक दूसरे से जुड़ने से शहद का छत्ता तैयार होता है। मकान की दीवारें भी ईंटों के ज़रिए बनती है। ये तमाम दीवारें एक दूसरे से जोड़ने से, ये तमाम ईंटें एक दूसरे से जुड़े तो दीवार तैयार होती है। अब हम देखेंगे खलियात की साख्त। अब ये दीवार की मिसाल और खलियात की साख्त का क्या ताल्लुक़ है, देखिए। जिस तरीक़े से छोटी छोटी ईंटों को मिलाकर दीवार तैयार हुई है, उसी तरीक़े से Jandaro का जिस्म भी छोटे छोटे कुछ अज्जा से मिलकर बना है। हम अब देखेंगे कि उन्हें क्या कहा जाता है। खलियात की साख्त। जानदार जिन छोटे छोटे अज्जा से बने होते हैं उन्हें खलियात कहते हैं। Jandaro के जिस्म के तमाम अफ़आल खुर्दबीनी खलियात की मदद से अंजाम पाते हैं।
कुछ जानदार एक ही खलिया से बने होते हैं, उन्हें यक खलवी जानदार कहते हैं। कुछ जानदार कई खलियात से मिलकर बनते हैं, उन्हें कसीर खलवी जानदार कहते हैं। अमीबा और कुछ खुर्दबीनी जानदार या खलवी जानदार हैं, जबकि इंसान, गाय, चूहा, झींगर, हाथी, बरगद का दरख्त, प्याज का पौधा वगैरह ये तमाम कसीर खलवी जानदार हैं। जानदार या खलवी हो या कसीर खलवी, जानदारों की तमाम खसूसियात हर खलिए में पाई जाती हैं। तस्वीर में देखिए, ये अमीबा एक दिखाया गया है। अमीबा और पैरामेशियम ये जो है यह खलवी जानदार है, यानी इनमें सिर्फ एक ही खलिया होता है, जबकि झींगर, कबूतर, हाथी, प्याज ये सब जो है इनमें बहुत सारे कसीर खलवी जानदार हैं, ये इसमें बहुत सारे खलियात से मिलकर ये बने हैं। खलियात की तादाद मुख्तलिफ होने के बावजूद खलियाती जिस्म की साख्त जानदारों की खसूसियत की जानदारों की अहम खसूसियत है। अब देखेंगे हम फ़ायदेमंद जानदार। नबातात घर में और सनअतों में इस्तेमाल होते हैं, जैसे मेथी, आलू, भिंडी, के सेब, केला, इनका इस्तेमाल ग़िज़ा के तौर पर होता है, जबकि अडुलसा, हरडा, बहीड़ा, हालून, शतावरी का इस्तेमाल दवा में किया जाता है। हैवानात भी हमारे लिए इसी तरह मुफीद है। कुत्ता, बिल्ली, गाय, भैंस घरेलू इस्तेमाल के पाले जाते हैं। मछली, भेड़, मुर्गियों का इस्तेमाल ग़िज़ा के तौर पर किया जाता है, जबकि घोड़ा, बैल, ऊँट जैसे मुख्तलिफ़ हैवानात कारोबार में फ़ायदेमंद होते हैं। केचुआ काश्तकारी में बेहद मुफीद है। केचुए को किसान का दोस्त भी कहा जाता है, क्योंकि किसान जब किसान जब हल चलाकर ज़मीन भुरभुरी करता है तो केचुए उस ज़मीन को और ज़रख़ेज़ करने के लिए उसे भुरभुरा करते हैं, इसीलिए केचुए को किसान का दोस्त कहा जाता है। नुकसानदा जानदार, जिस तरीके से कुछ जानदार हमें फ़ायदा देते हैं तो कुछ जानदार हमें नुकसान भी पहुंचाते हैं। जैसे आपने देखे होंगे, अगर आपके घर में कोई चूहा घुसाए तो सारा घर आपका परेशान हो जाता है। क्यों? क्योंकि वो आपको नुकसान देते हैं, वो आपकी किताबें कतर सकते हैं, वो आपके कपड़े कतर सकते हैं। तो इसीलिए अब देखेंगे हम कि नुकसानदा जानदार कौन है। हमारे अतराफ़ पाए जाने वाले कुछ नबातात और हैवानात इंसान के लिए नुकसानदा होते हैं। मसलन मच्छर, मक्खी, ये अमराज को फैलाने वाले होते हैं। झींगर, चूहे, घूस ग़िज़ा को बर्बाद करते हैं। लार्वे, लीक, चीचड़ी की वजह से कई अमराज होते हैं, जबकि कुछ अकसाम की छिपकलियाँ, जहरीली मकड़ी, जहरीले सांप और बिच्छू के काटने से मौत भी वाक़ हो सकती है। हाथी जंगल से निकलकर इंसानी बस्ती में आ जाए तो बड़े पैमाने पर तबाही व बर्बादी मचा देते हैं। हैवानात की तरह कुछ नबातात भी नुकसानदा होते हैं, मसलन गाजर घास, गैर ज़रूरी घास, अमरबेल वगैरह। कांचकोरी, अरवी जैसी नबातात के पत्तों को हाथ लगाया जाए तो हमारे हाथ में खुजली होती है। कन्हेर और घानेरी में नागवार बू होती है। धतूरा एक जहरीला पौधा है। फफूंद और काई की तेज़ी से नशोनुमा से पीने का पानी आलूदा होकर बीमारियां फैलती हैं। इसीलिए कुछ जानदार जो फ़ायदेमंद हैं और कुछ नुकसानदा भी होते हैं।
खूंखार जानदार। जंगल में रहने वाले जान ऐसे हैवानात जो दूसरे हैवानात का शिकार करके खाते हैं, उन्हें खूंखार हैवानात कहते हैं। मसलन शेर, शेर बब्बर, भेड़िया, तेंदुआ वगैरह। बाज़ औक़ात जंगलात के ख़त्म होने से यह ग़िज़ा के लिए इंसानी आबादी में आते हैं और घुसकर बड़े पैमाने पर पालतू जानवरों और इंसान को अपना शिकार तक बना लेते हैं। इसे हमेशा जहन में रखिए, कुदरत में पाई जाने वाली मुख्तलिफ़ नबातात और हैवानात हमारी ज़रूरतें पूरी करते हैं। जितनी ज़रूरत हो इतना ही इनका इस्तेमाल कीजिए। बिला वजह नबातात के पत्ते, फूल और फल तोड़ने से परहेज़ कीजिए। हैवानात का शिकार ना करें, ना उनको तकलीफ़ दें। नबातात और हैवानात की हिफाजत हम तमाम की ज़िम्मेदारी है। इस सबक के सवाल जवाब देखने के लिए हमारे चैनल फोर जी SCHOOL को सब्सक्राइब कीजिए और अपनी तालीम जारी रखिए।